हलो, आप मोनिका डावली, स्टुडेंट टोफ बीटेक, फूर्ट टेकनोलोजी, पास्टनेट पॉबूगी एन अबीग फूडी, सो वेलकम तो मोनिका स्कूगिंग स्टेशन, तो हमारे सीरिज की आज की रेसिप्टी है सेव की सबजी, तो चलिए बनाते हैं तो सेवभाजी के लिए सबसे पहले हम एक कड़ाई लेंगे और उसमें डालेंगे एक चमच चना डाल, एक बड़ा चमच चना डाल डाला है हमने, साथी में मैं कुछ मूंफली के दाने ले रही हूँ, और साथी में हम लेंगे एक बड़ा चमच जीरा, साबुच जीरा, इन तीनों चीज़ों को हमें दीमियाज पर या मध्यमाज पर अच्छे से भून लेना है देखिए जब उसमें थोड़ी सी सुगंद आने लगे और जब वो इस कलर के हो जाएना तो हम उसे बंद कर देंगे और पीच लेंगे अभी हम उसी कड़ाई में तेल डालेंगे करीब एक से देड़ जमच तेल और उस तेल में हमें कुछ चीज़े भूननी है जैसे की सबसे पहले मैं डाल रहे हूं खोब्रा याने की नरियल सुखा हुआ नरियल और साथी में थोड़े बड़े पिसेस में कटा हुआ प्याज नरियल और प्यास को हमें अच्छे से भूनना है बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है लेकिन थोड़े से प्यास सौप्ट हो जाए तब तक हम उसे अच्छे से भून लेंगे मध्यम आज पर ही हमें भूनना है देखिए अभी हमारे जो प्यास थोड़ से सौप्ट हो गया है और हमारा नरिया थोड़ा सा ब्राउन हो गया है प्यास कर देंगे और इससे थोड़ा सा थंड़ा होने देंगे हमने जो चैना दाल वगेर भूनी दी न देखिए उसे पीस कर हमने रेडी कर लिया है और उसी ग्राइंडर में अभी हम कुछ और डालने वाले है सबसे पहले मैं डाल रही हूँ इसमें हरादनिया इसे हमने अच्छे से दो कर सुखा लिया है फिर मैं ले रही हूँ पाच हरीमिर्च ये थोड़ी तीखी वाली हरीमिर्च है और करीब 12 से 15 लहसुन की कलिया लहसुन इसमें जादा जाता है और एक इंच अद्रग को थोड अधा धंडा हो जाए तब एकदम गरम-गरम डालोगे तो अच्छी से पीस पीसना नहीं होगा अभी हम इसे अच्छी से पीस लेंगे बारिक पेस्ट में ये जो हमारी ग्रेवी बनेगी ना खोड़ी सी ब्रावनिश कलर की बनेगी अगर आपको एकदम रेट दर्री वाली में चूज कीजिए तो आपकी तर्दी एकदम ब्रेड बनेगी देखिए अब भी हमारा जो चना चना डाल का मिक्षर हो भी रेडी है और हमारा पारिक पेस्ट भी रेडी है अच्छी चना डाल को पीसते वक्त आपको पानी डाल के पीसना है लेकिन मैंने उसे सूखा पिस इसलिए मैं अभी उसमें पानी डाल रही हूँ लेकिन आप इसमें पानी डाल करी उसे पिस लीजेगा अभी हम उसी गड़ाई में दो बड़े चमच तेल लेंगे इस वाले ग्रेवी में तेल तुरा ज्यादा जाएगा अभी तेल को अच्छे से गरम होने देंगे और जब कि celui-vo lien में दृट रहे था एक ए साथ voilà वाला पेस्ट और साथ हम वाला पैस्ट पीबाते चुना घ्री बने इस्वाद के साथ और इन डोनों को हमें अच्छे से गुंणना एं चाहिया अब नो यह सारे मसाले तेल में अच्छे से बुनने चाहिए अब इसमें घुसरे मसाल इसमें जरूरी है, आप जरूर आलीगा, साथी में एक चमच लालमेच पौड़े, अगर लालमेच आपकी बहुत तिखी है, तो कम डालिएगा, लेकिन ब्राइट कलर वाली और फिकी लालमेच ही डालिए ताकि इसमें अच्छा कलर आए, फिर से इन मसालों को भी हम साथ में अच्छे से भूमलेंगे तेल में, तेल में मसालों को भुनना बहुत जरूरी है, गैस की आज दीमी रखिएगा, या मध्यम रखिएगा, नए तो आपका जो मसाला है जल सकते हैं नीचे से, अभी हम इसमें पानी डाल देंगे, हमारी ग्रेवी बन कर रेडी है, रेडी या आपके अकॉर्डिंग आपको कितनी थीक ग्रेवी चाहिए उसके अकॉर्डिंग पानी की कॉंट्यूटी अग्जिस्ट कर सकते हैं, बस अभी हम इसे मध्यमाज पर पकाने के लिए छोड़ देंगे, जब तक इसमें अच्छे एक दो उबाल आ जाए तब तर, हां लेकिन इसमें एक इंग्रेडियन्ट अभी भी कम है, यानि की हराधनिया, बस अभी हराधनिया भी डल गया है, तो हमारी ग्रेवी बनकर बिल्कुल रिडी है, सेव भाजी में कभी भी आप जाड़े वाले सेव ही यूज कीजिए, अगर आप बारिक वाले सेव यूज करोगे, तो उसका फ्लेवर भी चेंच होता है, और वो बहुत जल्दी गल जाते, तो खाने में मजा नहीं आएगा, इसलिए हम उसमें जाड़े वाले सेव ही सभी से सर्फ करना बागी है, सेव भाजी में कभी भी सेव लास्ट में ही याइड कीजिए, याने सर्फ करने के सिर्फ पाच मिनिट पहले, याने जब आप खाऊगे तो एकदम क्रिस्पी सा भी टेक्स्चर आएगा और थोड़े से मेल्ड भी हुए होंगे, हुँए हुँ और एकदम तर्फी भी बनी है, सिर्फ कलर तोड़ा ब्राउन है, लेकिन अगर आपको प्राइड कलर पसंद है तो आप इसमें जसे में सर्जेस्ट किया, लेसे में वीचों अगर दाल पीचिए, वीडियो लास्ते देखने के लिए थैंक्यू